आज हम जानेंगे कि jain dharm जाति और कुल को नहीं मानता है, फिर भी आगमों में जाति संपन्न, कुल संपन्न आदि कहकर उसके महत्व को दर्शाया गया है या बताया गया है। तो ऐसा क्यों कहा गया है? तो jain dharm जो जैसा वस्तु का रूप है उसको वैसा ही मानता है। लोक में जाति और कुल की महत्वता है या महत्ता है, उस दृष्टि से jain dharm में भी उसका वर्णन किया गया है। जाति और कुल का विशेष होना अलग बात है और उनका मद या अहंकार या घमंड करना वो अलग बात है। उनके मद का निषेध है या अहंकार का निषेध है, पर लोक में रहे हुए उनके अस्तित्व का निषेध नहीं किया जा सकता। संस्कार संपन्न जाति और कुल में उत्पन्न आत्मा में सहज ही संस्कार जम जाते हैं, प्राय ये देखा जाता है। इसलिए ये बात आगमों में भी कही गई है कि तीर्थंकर क्षत्रिय कुल में जन्म लेते हैं। किसी भी जाति कुल वालों के लिए धर्म का द्वार बंद नहीं है। कर्मवाद की दृष्टि से भी पांचवें गुणस्थान तक ही नीच गोत्र का उदय कहा गया है। जो संस्कार संपन्न होते हैं वे उत्तरदायित्व का निर्वहन भली भांति कर सकते हैं। उत्तम जाति के अश्व या घोड़े, बैल और अन्य पशुओं में भी भार वहन की विशेष क्षमता देखी जाती है। जातिवान वृक्षों की भी महिमा देखी गई है। पृथ्वीकाय में भी हीरा बहुमूल्य माना जाता है। तो इन सबसे हम समझ सकते हैं कि इन्हीं विशेषताओं के कारण आगमों में स्थविरों के लिए, आचार्य भगवंतों के लिए जाति संपन्न, कुल संपन्न आदि विशेषणों का प्रयोग करके उनके महत्व को बताया गया गया है। तो आज का प्रश्न है कि भगवान महावीर के प्रमुख गणधर किस जाति से संबंध रखते थे, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।